नमस्ते दोस्तों, मैं Aarohi Aarohi के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। आज की जो रेसिपी है ना, बहुत ही स्पेशल रेसिपी है आपके पूरे परिवार के लिए। अगर अपने बच्चों के लिए आप परेशान रहते हो सुबह में उनके लिए नाश्ते में क्या बनाएं जो वो एकदम प्रे, प्रेम से खाएं और उनके लिए हेल्दी नाश्ता हो, तो यहाँ पे आज हम लोग पांच ऐसे हेल्दी नाश्ता तैयार करेंगे और अपने परिवार को एक हेल्दी सा नाश्ता देंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, एक एक बातें स्किप मत करिएगा। चलिए यहाँ पे रखते हैं गैस पे कढ़ाई और इसमें डाल दिया है देसी घी। जब गर्म हो जाता है घी तो हम गैस को करेंगे स्लो। जैसे कि हम अपने हर वीडियो में कहते हैं कि तड़का जब भी डालें गैस को स्लो करके डालें। तो यहाँ पे मटर डाल दिया है, हरी मिर्ची डाल दी है और यहाँ पे हमने करी पत्ता डाला है। इनमें से कोई चीज़ आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो। जैसे कि करी पत्ता नहीं है तो कोई बात नहीं है, करी पत्ता नहीं है आप थोड़ी सी राई डाल देना। तो यहाँ पे हम अब प्याज भी डाल दिए हैं। सारी चीज़ों को जलाना नहीं है, इनको बस हमें मीठापन रखना है, यानी प्याज को जलानी नहीं है, इसकी मीठेपन को बरकरार रखना है हमें। यहाँ पे हमने डाल दिया है कद्दूकस किया हुआ गाजर। यहाँ पे मूंगफली मैंने कच्ची ली है, इसलिए पहले डाले हैं कि सारी चीज़ों के साथ मूंगफली अच्छे से भून जाएगी। यहाँ पे मैंने डाला हल्दी और नमक। अगर आप भुनी हुई मूंगफली डाल रहे हो तो अभी मत डालना, कब डालोगे मैं बताऊंगी। तो यहाँ पे ये अच्छे से भून गए हैं, देखिए ये पक गए हैं, प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। नमक स्वाद अनुसार लीजिए, मिर्ची मैंने हरा ली है, यहाँ पे आप रेड मिर्ची भी ले सकते हो। तो यहाँ पे हम अब डालेंगे ओट्स। ओट्स कितना लोगे आप, जितना बना रहे हो, जितने लोगों के लिए बना रहे हो, क्वांटिटी अपने से बढ़ा लेना, कम ज़्यादा कर लेना। ये मैं दो लोगों के लिए बना रही थी तो एक कटोरी ओट्स लिया था, एक बड़े प्याज लिए थे और यहाँ पे मैंने डाला है थोड़े से पानी के छींटे। इसमें पानी नहीं डालने हैं आप लोगों को, पानी के छींटे देने हैं। पानी के छींटे दे करके इनको ढक करके दो मिनट पकाइए और ये देखिए ये तैयार हो गए हैं। अब हम इनमें एक ऐसी चीज़ और डालेंगे। ये देखिए पानी के छींटे ही देंगे ना तो बिल्कुल ये अलग-अलग रहेंगे। पानी डाल दोगे ज़्यादा तो ये गांठें बन जाएंगी, तो ये लम्स बन जाएंगे इनमें। अब हम इसमें डाले हैं एक नींबू का रस। आप स्किप भी कर सकते हो, खट्टा कितना रखना है अपने हिसाब से रखना। ये बहुत तीखी चटपटी और एक हेल्दी नाश्ता है, पोहा तो आप लोग बनाते रहते हो, ओट्स से पोहा बना करके देखिएगा, ट्राई करिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। आपका बच्चा गाजर और सब्जियां भी इसमें खा सकता है। देखिए तैयार हो गया है, कितना प्यारा लग रहा है। दिखने में जितना अच्छा लग रहा था, खाने में भी उतना ही अच्छा लग रहा था। यहाँ पे सब्जियों में आप आलू ले सकते हो, पनीर ले सकते हो, मटर ले सकते हो, शिमला मिर्च ले सकते हो, जो आपके पास सब्जियां हो वो ले सकते हो। मैंने गाजर लिया, गाजर बहुत अच्छी एक सब्जी है जो हमारे शरीर के लिए विटामिन ई देती है, ए देती है, बहुत सारे विटामिन होते हैं गाजर में। यहाँ पर हम अब दूसरी रेसिपी तैयार करते हैं। उसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे दही। दही ली है चार चम्मच बड़े, एक चम्मच मैंने लिया है चावल का आटा, एक चम्मच यहाँ पे मैंने लिया है बेसन, चने की बेसन ली है। आप मूंग दाल के भी बेसन ले सकते हो, मतलब कोई भी दाल के बेसन ले लीजिए। अब यहाँ पे दो बड़े चम्मच मैंने डाल दिया है ओट्स, डाल दिया है यहाँ पे कद्दूकस किया हुआ गाजर और प्याज। तो यहाँ पे देखिए आप अपने हिसाब से क्वांटिटी कम ज़्यादा कर लीजिएगा, कितना आप तैयार कर रहे हो तो ज़्यादा ही चीज़ें सामग्री बढ़ा लीजिएगा। हरी मिर्ची डाली है, मिर्ची अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा, नमक डालिएगा स्वाद अनुसार। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इनको मिक्स करके चलिए अब हम अच्छे से इनको मिक्स करते हैं, मिक्स करते हैं। नमक अच्छे से ध्यान से डालिएगा, ज़्यादा नहीं डालिएगा। तो ये देखिए तैयार हो गए हैं। अब हम इनका बनाएंगे एक हेल्दी सा चीला अपने परिवार के लिए, अपने बच्चे के लिए। तो चलिए बनाते हैं एक हेल्दी सा यहाँ पे चीला। तो आप अपने बच्चों के लिए एक हेल्दी नाश्ता तैयार कर सकती हैं बिना टेंशन के, बहुत जल्दी बन जाएगी। सब्जियां काट करके फ्रिज में रखें, स्टोर करके, और सुबह में आप उनको जब तक नहला रहे हो, कपड़े धुल उनको पहना रहे हो, तब तक ये नाश्ता आप तवे पे रख के गैस स्लो कर दोगे, मतलब साथ में बनता भी रहेगा। तो यहाँ पे ये चीला हमने कितना बड़ा रखना है वो पतला ही रखना थोड़ा सा, और ज़्यादा बड़ा मत करना क्योंकि सब्जियां डाले हैं हम लोग, ये सॉफ्ट है तो ये टूट जाएगा पलटते वक्त, तो छोटा ही रखना। तो यहाँ पे बहुत माँ की शिकायत होती है कि बच्चे चले जाते हैं, बस आ जाती है, हम लोग नाश्ता नहीं तैयार कर पाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये सारी रेसिपी आप लोगों को इजी लगेगी, आप लोग जल्दी से सुबह में नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हो। तो ये देखिए दोनों साइड से इनको एकदम क्रिस्पी सेक लेना है। तो ये देखिए तैयार हो गए हैं और जितना मैंने पेस्ट तैयार किया था उतने में ये दो चीले बन के तैयार हुए थे। देख सकते हैं जितनी खूबसूरत लगते हैं ना, उतने खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। बच्चों के लिए थोड़ा सा मिर्ची आपके बच्चे नहीं खाते हैं तो ध्यान से कम डालिएगा। अब हम बनाते हैं यहाँ पे अपना तीसरी रेसिपी।
उसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है ओट्स, चावल का आटा और यहाँ पे हम डाल दिए हैं पानी। ओट्स का मैंने पाउडर लिया है, ठीक है। ओट्स को यहाँ पे पाउडर बना के मिक्सर में पीस लीजिएगा। तो चावल का आटा कम लीजिएगा, यानी एक चम्मच लीजिएगा, ओट्स के पाउडर दो चम्मच लीजिएगा और इनमें पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। इतना मिक्स करना है कि इनमें लम्स ना बने। तो अब देखिए तवे पे मैंने चीला सेका हुआ है, हमारा तवा तैयार था। तो यहाँ पे हम बनाएंगे डोसे। तवा देखिए बस इतना गर्म होना चाहिए कि आप उसे छू सको, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए जब आप डोसे का बैटर फैला रहे हो। तो ये देखिए इनको आराम से फैला के इनका डोसा तैयार करेंगे। ये देखिए इजली ये छूट जाते हैं, थोड़े से हम साइड से तेल डाल दे रहे हैं इसमें। आप देसी घी भी डाल सकते हो, जो भी आपका मन हो वो डाल दे। तो देखिए यहाँ पे एक साइड से खुद छूट रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक साइड ही डोसे को सेकते हैं। तो यहाँ पे अब हम ये देखिए इनको चलिए दिखाती हूँ। ये देखिए चेक करते रहिए कि नीचे से हुए हैं कि नहीं। तो चावल का आटा कम लीजिएगा, नहीं तो ये ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे तो बच्चे नहीं खा पाएंगे, उनके मुंह में गड़ेगा। तो ये देखिए तैयार हो गया है हमारा डोसा। इसे मैंने चटनी के साथ सर्व किया था, नारियल के दही के साथ भी आप सर्व कर सकते हो। तो यहाँ पे अब हम बना रहे हैं एक ऐसी ड्रिंक। अभी मैंने ड्रिंक हाल में आप लोग को दिया था जिसे मैंने दूध के साथ बनाया हुआ था और केले के साथ। आज हम ले रहे हैं यहाँ पे ओट्स का पाउडर और दही और काला नमक। नमक आप स्किप कर सकते हो, यहाँ पे गुड़ के साथ मैं बना रही हूँ, यहाँ पे आप चीनी भी ले सकते हो। एक हेल्दी सा नाश्ता तैयार हो गया। आपका बच्चा ना रोटी खाने से जैसे बोलता है नहीं खाऊंगा नहीं खाऊंगा, तो ये उनके लिए एक हेल्दी नाश्ता है। आपके लिए भी, आप दिन भर काम में लगे रहते हो, नाश्ता समय से नहीं करते हो, तो एक बहुत अच्छी नाश्ता ये तैयार है आपके लिए, हेल्दी ड्रिंक। अब हम बनाते हैं अपनी एक और रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है आलू को कद्दूकस करके और पनीर को कद्दूकस कर लिया है। यहाँ पर भी आप अपने मनपसंद से कोई भी चीज़ स्किप कर सकते हो, जैसे पनीर नहीं है तो कोई बात नहीं है, यहाँ पे मिक्स कर दिया है। प्याज मिक्स करेंगे, हरी मिर्ची लेंगे, मिर्ची स्वाद अनुसार लीजिएगा। इसका हम अब हम यहाँ पे डाल दिए हैं ओट्स और यहाँ पे भुने हुए, यहाँ पे बेसन नहीं लेना है, भुने हुए चने का सत्तू लेना है। और यहाँ पे मैंने डाला है गरम मसाला और नमक स्वाद अनुसार लीजिएगा। इनका हम बनाएंगे कबाब। कबाब किसे पसंद नहीं है। ये कबाब की रेसिपी जब मैंने दिया तो सब खा के सब लोग बोले कि अच्छा लग रहा है, तो ये सुनकर बहुत खुशी हुई कि चलिए ये अच्छा लग रहा है।
अब इन्हें इस तरह से मिक्स कर देंगे। इन्हें ज़्यादा नहीं मिक्स करना है और इनको मिक्स कर देना है। तो ये देखिए मिक्स हो गए हैं और अब हम इनको थोड़े से छोटे छोटे से इस तरह से हाथों में लेंगे और एक टिक्की का आकार देंगे, जैसे कि कबाब होता है उसी तरीके से। तवे पे थोड़ा सा तेल डाल दिया है और अब हम टिक्की को एक एक करके सेक लेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग टिक्की को इस पे रखते हैं और सेकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा साउंड अपना तेज कर रही हूँ क्योंकि वो सॉन्ग होता है ना, रोड पे आते हैं वो लोग यार कचरा उठाने, तो वो लोग आ गए हैं और उधर वो लोग मतलब सॉन्ग बजा रहे हैं जो बजता हुआ है। तो थोड़ा सा मैं साउंड तेज कर रही हूँ कि या वीडियो में उन लोगों की सॉन्ग की आवाज़ ना आ जाए। तो ये देखिए यहाँ पे बन के तैयार हो गया है हमारा कबाब, दोनों साइड से सेक लिया है और इनको मैंने प्लेटिंग कर दी है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे दिल बनाने की कोशिश करी थी, वो शायद पता नहीं कैसा बना है। सॉस के साथ मैंने इन्हें सर्व किया है। तो उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो यहीं पर वीडियो ख़त्म करती हूँ, वरना सॉन्ग इसमें आएगा वीडियो में। उम्मीद करती हूँ रेसिपी अच्छी लगी, प्लीज़ अच्छी लगी होगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.